पाई पाई पैंस से चह मुड़तियां हैं एक महाकाली एक वो सामने देख रही है एक देवी जी यहां पर जो जाने के लिए तयार है और रात में भी बहुत ज्यादा देवी जी यहां से उठने वाली है और एक महाकाली जो सामे देखने इस्तान पर नौ दिन के लिए जहां विराजमान होती है वहाँ पर चली आएंगी यहां से आत्र अपनी स्टार्ट करेंगे वेलकम बैक टू माइ यूटूब चैनल एमपी का दिल जवलपर आज हम कच्छयाना की देवी जी यहां पर देखाने जा रहा हैं देख रहे हैं आप सामने जे कच्छयाना की है देवी जी भाई बहुत ही सुन्दर कि यहां पर भूट ही शौंगत संगार किया गया है माता का अप्छे सामने देख रहा हैं मिलकूल और यहां के भाईयाजी से भी आवन बात करते हैं कि कहां पर है और कहां पर विराजमान होती है माता पहले तो आप सभी को नुरातिक सारी बदायां सुप्राबना है नूट में स्थापित होती है इसमें मातरानी का हम लोग विविद प्रकाज सिंगार करते हैं और सब सोना चाहिए और रियल हमारा सिंगार होता है आपके देखिए सामने देख रहा है मातरानी बहुत ही सुन्डर सिंगार की हुई है तो जाने के लिए तैयार और रात में भी बहुत ज्यादा देविजी यहां से उठने वाली है और एक महाकाली जो सामने देख रहा है वो है आप देख रहा है सामने जैब घड़ा बावली गड़ा की है मातर जी अभी कुछ समय में ही लेकल जाएंगी बहुत ही सुन्दर नजारा वाई तो दोड़ वाजा सब लेके आ चुके हैं लोग अपनी माता को लेने के लिए वाई देखे माता अभी जश्ट पूजा अर्चना चालू हो गई है और जश्ट माता अभी यहां से अपने अस्थान पर नौ दिन के लिए जहां विराजमान होती हैं वहाँ पर चली आएंगी तो वाई मूर्तिकार कहां से आई हैं जो देखिए माता का पूजा अर्चना चालू हो चुका है जो देखिए मूर्तिकार देवी जी को बहुत हैं जो जश्ट अभी लेकरने वाली हैं और तयार हो चुकी है मूर्तिकार देवी जी को बहुत ही स्पूट से काम करके तयार कर रहे हैं अभी ही मूर्तिकार दौरा पनागर की महकाली भाई इन्ही के हां तयार की जा रही है और भाई बहुत ही सुंदर तरीके से तयार किया जा रहा है मूर्तिकार दौरा बस कुछी समय में महकाली भी यहां से यातर अपनी स्टार्ट करेंगी और भाई यहां पर बहुत सारी देवी है जो जस्ट बैक टू बैक लोग लेने के लिए माता को आ चुके हैं और जाएंगी माता वहां अपनी सब्सक्राइब। व्योंदियो के लिए कमेंट करना पड़ेगा भाई की आपको वीडियो के ल oo कि शेयर करें करें सब्सक्राइब करें धन्य वाद